Hello kids, welcome back to our channel learn with R S academy. आज हम आप सबके लिए लेकर के आए हैं UKG class की Hindi worksheet। जैसा कि आप सबको पता है कि हमारे यहाँ एग्ज़ाम स्टार्ट हो चुके हैं। आपको ये वर्कशीट बहुत ही हेल्प करेगी। आप अपने बच्चों को घर पर घर प्रैक्टिस कराएं, जिससे आपके बच्चों को एग्ज़ाम की पूरी तैयारी हो सके। तो let's start the worksheet. पहला क्वेश्चन है हमारा, स्वर की मात्रा लिखो। आ की मात्रा, छोटी ई की मात्रा, बड़ी ई की मात्रा, छोटा ऊ की मात्रा, बड़ा ऊ की मात्रा, इसके बाद ए की मात्रा, ए की मात्रा। इस तरह से हम बच्चों को सभी मात्राएं सिखाएंगे और बार बार प्रैक्टिस कराने से बच्चों को बहुत अच्छे से समझ में आ जाएंगे। आप इस तरह से वर्कशीट बना लीजिए और बच्चों को बार बार लिख कर दीजिए, जिससे बच्चों को मात्राओं का ज्ञान भी हो जाएगा और बच्चे आसानी से सीख भी जाएंगे। सेकंड क्वेश्चन है हमारा, चित्र पहचान कर सही शब्द से मिलान करो। जी हाँ, चित्र पहचानिए और सही शब्द से मिलान करो। फर्स्ट है हमारा अंगूर। अंगूर को हम पिक देखेंगे और इसको इस शब्द से मिलाएंगे। आम, आम की पिक से मिला देंगे। बतख, बतख देखेंगे लास्ट में है तो बतख से मिलाएंगे। कमल। इस तरह से हम मैच करके अपनी चित्र पहचानने वाली वर्कशीट को कंप्लीट कर लेंगे हम इस तरह से। और ये हमारी वर्कशीट कंप्लीट होती है इस तरह से। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नीचे दी गई मात्रा की सहायता से दो दो शब्द लिखिए। आ की मात्रा से हमें दो शब्द लिखने हैं, जिससे बच्चे को आ की मात्रा भी आ जाए और उनसे बने हुए दो शब्द लिखना आ जाए। दो शब्द दो अक्षर वाले लिखेंगे, राम, नाम। इसके अलावा हम काम लिख सकते हैं, धाम लिख सकते हैं, शाम लिख सकते हैं। छोटी ई की मात्रा से हमें दो शब्द लिखने हैं, दिन number one, number two pen. छोटा ऊ की मात्रा से हमें लिखना है दो शब्द। बच्चों को यूकेजी क्लास में इस तरह की मात्राओं से शब्द दस दस याद कराए जाते हैं। ई की मात्रा से दस शब्द याद कीजिए, ऊ की मात्रा से दस शब्द लिखिए, आ की मात्रा से शब्द लिखिए। तो हम यहाँ दो दो शब्द लिखाना सिखा रहे हैं प्रैक्टिस में। अब एक ही मात्रा से हमें दो शब्द लिखने हैं। पहला लिखेंगे हम सेब, दूसरा लिखेंगे हम शेर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अक्षर जोड़कर शब्द लिखिए। यहाँ हमने इस साइड यहाँ कुछ शब्द लिखे हुए हैं, जैसे फा है और इधर ला लिखा है, तो हमें फा को ला से मिला करके लिखना है फल। का को ला से मिला करके लिखना है कल। मह को ला से मिला करके लिखेंगे तो महल हो जाएगा। इसीलिए इसी से इसी तरह से टा को हा से मिला करके लिखेंगे टहल हो जाएगा। ना को ला से मिला करके लिखेंगे नल हो जाएगा। ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सही शब्द पर गोला करो। यहाँ एक वर्ड हमारा रॉन्ग है और एक वर्ड हमारा बिल्कुल सही लिखा है, तो आपको सही वर्ड चुन करके हमें उस पर सर्कल करना है। जैसे मिठाई, यहाँ हिरन लिखा है, हिरन नहीं होता ना, तो हिरन। चिराग, फिर चीराग, तो इस तरह से यहाँ पर लगेगा चिराग पर सर्कल। आगे है नेक्स्ट किताब, तो किताब नहीं होता, किताब होता है, तो किताब पर हम सर्कल करेंगे। इसी तरह से हम गमला पर सर्कल कर लेंगे, गमाला नहीं होता है, गमला होता है। इस तरह से हम छोटी और बड़ी एक ही मात्रा की हमने यहाँ प्रैक्टिस कराई है। आप इस तरह से छोटा ऊ बड़ा ऊ की भी दे सकते हैं, ए और ए की भी मात्राओं या मिक्स मात्राओं से हम इस तरह की वर्कशीट बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चित्र पहचान कर नाम लिखिए। फर्स्ट पिक्चर है हमारी तारे की, तो तारे, कप। नेक्स्ट है जग। नेक्स्ट पिक्चर है हमारे यहाँ मटर। नेक्स्ट आम। नेक्स्ट है गमला। यस, इस तरह से हम अपनी वर्कशीट कंप्लीट करते हैं ये क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मिलते जुलते शब्द लिखो। यहाँ हमने कुछ वर्ड दिए हैं, आपको उस तरह से राइमिंग वर्ड जैसे इंग्लिश में होते हैं इसी तरह से हिंदी में मिलते जुलते शब्द लिखना है। राम का हमारा मिलता हुआ शब्द है धाम, तितली का बिजली।
नेक्स्ट है कुटिया, तो कुटिया का हो जाएगा लुटिया। नेक्स्ट है गुना, तो गुना का हो जाएगा बुना। नेक्स्ट है सेब, तो सेब का हो जाएगा शेर। ऐसा नहीं है कि इनके यही एक राइमिंग वर्ड्स हैं, आपको जो भी इनका राइमिंग वर्ड्स समझ में आए आपको वो लिखा देना है बच्चों को और उसको प्रैक्टिस करा देनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वर्णों को जोड़कर लिखिए। राधा, तो रा इस तरह से हमने इस वर्ड को अलग अलग करके लिखा है। अब हम इनको अक्षर को अलग अलग करके लिखा है। अब हम इनको एक वर्ड बनाएंगे। यहाँ पर भी शब्द बनाएंगे राधा हलवा बतख। नेक्स्ट है तकिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखो। यूकेजी क्लास में वन वर्ड के क्वेश्चन आंसर होते हैं। क्वेश्चन हम इस तरह से लिख करके और उसका हम सामने आंसर लिखना होता है। तो पहला क्वेश्चन है रिमझिम रिमझिम क्या आ गई, तो रिमझिम रिमझिम बारिश आ गई। डाकिया किस पर आया? डाकिया साइकिल पर आया था। इस तरह से वन वर्ड वन वर्ड के हमारे क्वेश्चन आंसर हैं। तो ये हम इस तरह से तैयार करा देंगे बच्चों को प्रैक्टिस करके। राधा क्या लाई? राधा तबला लाई। राघव कैसा लड़का था? राघव समझदार लड़का था। इस तरह से हमारे क्वेश्चन आंसर कंप्लीट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, का से माँ तक अक्षर लिखो। का से माँ तक अक्षर लिखो। तो यहाँ हमें लिखना है क, ख, ग, घ, घ अणा। इस तरह से हमने अपनी वर्कशीट कंप्लीट कर ली है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो please subscribe my channel, like कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please please subscribe my channel. मैं यूकेजी क्लास की वर्कशीट आगे भी लाती रहूँगी और आप मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं। Thanks for watching.